नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका पाथफाइंडर में। तो हम लोग chemistry की जो सीरीज पढ़ रहे थे तो उसमें आज हम जो है इसका तीसरा लेक्चर देखेंगे, जिसमें हम लोग जो है नाभिकीय भौतिकी, नाभिकीय रसायन के अंतर्गत जो है Radioactivity क्या होती है और आधुनिक रसायन उससे संबंधित और क्या चीज़ें हैं। तो जो Radioactivity का एप्लीकेशन है और उससे रिलेटेड चीज़ें हैं वो आधुनिक रसायन में वर्गीकृत किया जाता है। तो आज हम उसके बारे में देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं मेरी बुक के बारे में। तो ये बुक जो है मैं कई बार बता चुका हूं आपको, अगर आप लेना चाहते हैं तो इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, आप इसको मंगा सकते हैं। उसी के कुछ अंश जो है मैं लेके आपको ये लेक्चर पढ़ा भी रहा हूँ, बाकी और चीज़ें भी ऐड ऑन की हैं। उसके अलावा हमारी वेबसाइट है डब्ल्यू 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 ऑनलाइन तैयारी, ऑनलाइन एग्ज़ाम तैयारी डॉट कॉम। आप इस पर अपना जो है प्रोफाइल ज़रूर बना लीजिए, रजिस्ट्रेशन कर लीजिए, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी और बाकी जितने भी एग्ज़ाम हैं पी सी एस प्री, उनकी टेस्ट सीरीज हम लोग इस पर लॉन्च करने जा रहे हैं। और उसके अलावा अगर आप टेलीग्राम पे फॉलो करना चाहते हैं तो वहाँ पर आप Pathfinder study point लिख के सर्च करिए, हमारा चैनल आपको मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए अब आज के टॉपिक पे बात करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Radioactivity क्या होती है। तो Radioactivity जैसा कि, अ, कुछ पदार्थ जो है, कुछ तत्व ऐसे होते हैं जिनमें से रेडिएशन का इमिशन होता है। रेडिएशन क्या होता है? तो उसमें रेडिएशन जो है वो किस फॉर्म में निकलता है? अल्फ़ा, बीटा और गामा कणों के फॉर्म में। अल्फ़ा, बीटा और गामा जो कण होते हैं इनके फॉर्म में जो है उनसे रेडि-, रेडिएशन जो है निकलता रहता है। तो उन पदार्थों को हम रेडी-, रेडियो एक्टिव पदार्थ कहते हैं। <clears throat> इनका जो है बहुत ज़्यादा प्रयोग जो होता है वो पुरानी चीज़ों का, जीवाश्मों का, पृथ्वी की आयु ज्ञात करना, इन सब में इसका प्रयोग होता है। और रेडियो एक्टिव पदार्थों का एक गुण होता है कि वो एक निश्चित समय में, अ, उनकी जो है मात्रा आधी हो जाती है। मान लीजिए, अ, 10 ग्राम यूरेनियम है तो एक निश्चित समय में यूरेनियम जो है वो 5 ग्राम रह जाएगा। तो इस तरह से जो है, और जिस जितने निश्चित समय में उसका आधा भाग रह जाता उसको उसकी अर्ध आयु कहते हैं। तो आप लोग अर्ध आयु या हाफ ईयर, हाफ लाइफ जो इसकी पढ़ते रहते हैं, तो अर्ध आयु होगी, जितने सम निश्चित समय में वो आधा रह जाएगा वो उसकी अर्ध आयु होगी। तो इसके कुछ फार्मूले भी होते हैं जिससे रिलेटेड क्वेश्चन कई एग्जाम्स मैंने देखे हैं, इसलिए बताना ज़रूरी है। तो अगर औसत आयु की बात करें, किसी भी रेडियो एक्टिव पदार्थ की औसत आयु क्या होती है? जो उसकी अर्ध आयु होती है और उसको डिवाइड करते हैं point six nine three one से। तो इसको ज़रूर आप याद कर लीजिए, नोट कर लीजिए। ये फार्मूला आपको याद रहेगा क्योंकि इस पे न्यूमेरिकल क्वेश्चन सीधे सीधे आ जाते हैं। जैसे कि मान लेते हैं <clears throat> कि एक रेड-, रेडियो एक्टिव पदार्थ है, उसकी अर्धायु कितनी है? चौदह दशमलव चार दो घंटे है। तो उसकी अर्धायु क्या होगी? अब आपको क्या करना है, चौदह दशमलव चार दो बटे पॉइंट सिक्स नाइन थ्री वन, तो इस तरह से ये लगभग दस घंटे आ जाएगा। <clears throat> तो इसकी ये औसत आयु हो गई।
और वहीं पर अगर जो है अर्धायु दी हुई हो तो 20 वर्ष बाद कितना शेष बचेगा। अगर ये क्वेश्चन आता है कि किसी विघटित हो रहे रेडियो एक्टिव तत्व की अर्धायु पाँच वर्ष है तो 20 वर्ष बाद उसका कितना भाग शेष बचेगा। बहुत आसान है, इसमें कोई बहुत बड़ी गणित नहीं लगी है, इसको आप देखिएगा। तो अगर मान लीजिए एक भाग है तो अर्धायु कितनी है, पाँच वर्ष, तो पाँच वर्ष बाद जो है एक का कितना बचेगा, आधा बचेगा। अर्धायु का मतलब ही होता है कि उस तत्व की जो टोटल क्वांटिटी है उसका आधा हो जाएगा, यानी ये कितना हो गया, हाफ हो गया। फिर अगले पाँच वर्ष बाद क्या होगा, फिर पाँच वर्ष बाद एक बटे चार भाग बचेगा। फिर पाँच वर्ष बाद क्या होगा, एक बटे आठ भाग बचेगा। फिर पाँच वर्ष बाद क्या होगा, एक बटे सोलह भाग बचेगा। तो हमको कितने बजे क्वेश्चन पूछा गया, कितने समय में, बीस वर्ष पूछा गया है। तो पाँच साल, पाँच साल, पाँच साल और ये पाँच साल, ये मिलाकर कितने हो गए, बीस साल हो गए। तो ट्वेंटी ईयर्स में और किसी भी रेडियो एक्टिव पदार्थ जिसके बारे में ये बताया गया है कि उसकी अर्ध आयु पाँच वर्ष है, तो उसका कितना भाग बचेगा, एक बटे सोलह। और वहीं पर अगर पदार्थ का जो है, अगर आपको द्रव्यमान दे दिया गया, मान लीजिए सीधे सीधे जो है कह दिया गया कि पचास के जी है, तो पचास का पच्चीस हो जाएगा, बारह दशमलव पॉइंट पाँच हो जाएगा, फिर उससे और कम, तो इस तरह से इसका जो है बीस वर्षों बाद जो है जो है <clears throat> लगभग सिक्स पॉइंट टू फाइव के लगभग जो है इसका किलोग्राम जो है इसका मात्रा बचेगी। तो ये तो हो गया इसको ज्ञात करने का तरीका। लोअर के एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन एक बार आ चुका है, इसलिए आप इसको ध्यान रखिएगा कि किस तरह से निकालते हैं। और औसत आयु का जो फार्मूला मैंने बताया इसको ज़रूर नोट कर लीजिएगा। फिर अब हम आ, बात करते हैं नाभिकीय संलयन। तो जैसा कल पुराने लास्ट लेक्चर में भी बताया था कि नाभिकीय संलयन क्या होता है, दो भारी नाभिकों का आपस में मिलना, जिसके कारण जो है ऊर्जा विमुक्त होती है, तो इस क्रिया को नाभिकीय संलयन या न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं। नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में प्रमुख अंतर यह है कि नाभिकीय रिएक्टर में क्या होता है, नाभिकीय रिएक्टर क्या होता है, किसी अनुसंधान या शोध के कारण के लिए या बिजली उत्पादन के लिए ऐसे कार्यों में प्रयोग होती है, तो उसमें जो श्रृंखला होती है उसको चेन चेन रिएक्शन होता है, यानी जो है उसमें मंदकों का यूज किया जाता है जो उसको जो है नियंत्रित करते हैं उसके फ्यूजन की क्रिया को। और जबकि परमाणु बम क्या होता है, परमाणु बम जो है अनियंत्रित उसमें भी चेन रिएक्शन होती है, तो उसके कारण जो है बहुत भारी नुकसान होता है। नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में जर्कोनियम एक अनिवार्य तत्व है, तो ये फैक्ट जरूर याद रखिएगा कि नाभिकीय रिएक्टर के निर्माण में जर्कोनियम का प्रयोग होता है। अल्फा कण में दो इकाई धनावेश होता है, तो जैसा कि मैंने बताया कि रेडियो एक्टिव पदार्थों में अल्फा बीटा गामा तीनों तरह की किरणें या मतलब बीम्स निकलती रहती हैं, आवेश निकलते रहते हैं, तो अल्फा कण में जो है दो इकाई का धनावेश यानी पॉजिटिव चार्ज होता है और इसका जो द्रव्यमान होता है हीलियम के एक परमाणु के बराबर होता है।
कोबाल्ट 60 जो है ये भी एक जो है radioactive पदार्थ है। इसका उपयोग कहाँ होता है? विकिरण चिकित्सा या रेडिएशन थेरेपी में, कैंसर वगैरह में जहाँ पर रेडिएशन थेरेपी की जाती है तो वहाँ पर जो है कोबाल्ट 60 का प्रयोग होता है। और कोबाल्ट 60 से क्या निकलती है? गामा रेज। तो गामा रेज का जो है जो निष्कर्षण होता है वो कोबाल्ट 60 से होता है। अब बात करते हैं नाभिकीय रिएक्टर में कैडमियम या बोरान का प्रयोग न्यूट्रॉन मंदक के रूप में किया जाता है। न्यूट्रॉन नियंत्रक या न्यूट्रॉन मंदक के रूप में किया जाता है, जिसके कारण जो है वो जो एक जो है नियंत्रित जो है चेन रिएक्शन उसमें होती है। रेडियोधर्मिता या radioactivity की माप कैसे की जाती है? तो क्यूरी जो है एक मापन इकाई है जो radioactivity के लिए प्रयोग होती है। रेडियो कार्बन डेटिंग विधि ये जो है ये भी radioactivity से ही रिलेटेड है। इससे क्या होता है, फॉसिल्स की उम्र या जीवाश्मों की उम्र जो पता की जाती है। परमाणु रिएक्टर क्या है? एक प्रकार की जो है न्यूक्लियर आणविक भट्टी है। पृथ्वी की आयु की गणना बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। यूरेनियम विधि से जो है, मतलब radioactivity की जो यूरेनियम विधि है, यूरेनियम विधि से की जाती है। अर्नेस्ट रदरफोर्ड जो है, इन्होंने एक कथन कहा था, एक इन्होंने अपना जो है हाइपोथेसिस दी थी रॉयल सोसाइटी जो है के सामने कि मनुष्य को नाभिकीय शक्ति कभी उपलब्ध नहीं होगी, क्योंकि उन्हें यह विश्वास था कि आइंस्टीन का नियम फेल हो जाएगा और मात्रा जो है कभी ऊर्जा में नहीं परिवर्तित होगी। तो उनका कथन क्या था? तो जो E बराबर एम सी स्क्वायर का जो है फार्मूला जो है आइंस्टीन ने दिया था, जिसके अनुसार अगर किसी पदार्थ को प्रकाश के वेग से जो गतिमान कराया जाता है तो वो जो है ऊर्जा में बदल जाती है। तो इस नियम पर उनको डाउट था, क्योंकि इस, इसको प्राप्त करना या इसको आदर्श परिस्थितियों में प्राप्त करना जो है उस समय के लिए बिल्कुल भी संभव नहीं था। साइक्लोट्रॉन क्या है? एक त्वरक उपकरण है जिसके द्वारा प्रोटॉन, अल्फा कण और ड्यूट्रॉन आदि में उच्च वेग उत्पन्न किया जाता है। तो ये भी जो है आ, किसी भी जो है आ, उसका radioactivity के लिए जो जो भी आ, संयंत्र स्थापित किए जाते हैं उसमें त्वरक उपकरण का उपयोग किया जाता है, जिसमें प्रोटॉन, अल्फा कण और ड्यूट्रॉन को उच्च वेग प्राप्त होता है, जिसके कारण जो है वो अपनी ऊर्जा विमुक्त करते हैं और तेजी से जो है चेन रिएक्शन उसमें प्रारंभ हो जाती है। फिर पेयजल में गामा उत्सर्जक गामा उत्सर्जक समस्थानिक की उपस्थिति का पता कैसे लगता है? प्रस्फुरण गणक या जो है स्क्लिंटेशन काउंटर जो है इसके द्वारा जो है गामा उत्सर्जन समस्थानिक का पता चलता है।
तारे अपनी ऊर्जा नाभिकीय संलयन एवं गुरुत्वीय संकुचन से प्राप्त करते हैं। क्वेश्चन आ चुका है कई बार ये <clears throat> कि तारों में जो ऊर्जा होती है वो नाभिकीय संलयन या गुरुत्वीय संकुचन के कारण होती है। सूर्य में नाभिकीय संलयन, ये तो आप जानते हैं कि नाभिकीय संलयन होता है, लेकिन इसमें होता क्या है, हाइड्रोजन का हीलियम में लगातार परिवर्तन होता रहता है। हाइड्रोजन जो है हीलियम में परिवर्तित होता रहता है और उसके कारण जो है अपार ऊर्जा जो है विमुक्त होती है। थोरियम एक महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है, यानी न्यूक्लियर फ्यूल है, जो भारत में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि भारत में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। भारत में अनुमान है कि थोरियम का लगभग साढ़े चार लाख टन भंडार उपलब्ध है। थोरियम का मुख्य स्रोत क्या है? मोनाजाइट। तो मोनाजाइट जो है इससे थोरियम निष्कासित किया जाता है, यानी मोनाजाइट जो है एक अयस्क है जिससे थोरियम प्राप्त किया जाता है, जो झारखंड, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में पाया जाता है। हाइड्रोजन बम जो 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 कि नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पे यानी न्यूक्लियर फिशन के सिद्धांत पे आधारित है, उसकी खोज की थी एडवर्ड टेलर ने, जिन्होंने 1908 में हाइड्रोजन बम को विकसित किया था। नवंबर उन्नीस सौ बावन में यूएसए द्वारा प्रथम हाइड्रोजन बम का परीक्षण कहाँ किया गया था? प्रशांत महासागर स्थित मार्शल द्वीप में किया गया था। समृद्ध यूरेनियम एक प्राकृतिक यूरेनियम होता है जिसमें रेडियोधर्मी या रेडियो एक्टिव यूरेनियम 235 आइसोटोप का घटक कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है। फिर यूरेनियम के रेडियोधर्मी विघटन का अंतिम उत्पाद क्या होता है? लेड। बहुत बार क्वेश्चन आया, इंपॉर्टेंट है। यूरेनियम जब पूरी तरह से जो विघटित हो जाता है, मतलब अर्धायु के बाद जब उसकी आखिरी अवस्था आ जाती है, तो उससे जो आखिरी जो है बनता है वो लेड या सीसा होता है। यूरेनियम 235 जो यूरेनियम का एक जो है आइसोटोप है, उसका प्रयोग परमाणु संयंत्र में ऊर्जा उत्पादन में किया जाता है। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र जो है तारापुर परमाणु ऊर्जा केंद्र है, जो कि ट्रॉम्बे नामक स्थान महाराष्ट्र में 1969 में स्थापित किया गया था। पूर्णिमा नाभिकीय रिएक्टर जो है थोरियम चक्र का अध्ययन करने वाला विश्व का प्रथम और एकमात्र रिएक्टर है जो कि भारत में स्थापित है। तो ये पूर्णिमा नाम जरूर आपको याद होना चाहिए और ये थोरियम साइकिल पर आधारित है, सो थो, थोरियम साइकिल के अध्ययन के लिए किया गया था। ध्रुव, पूर्णिमा और साइरस ये भारतीय शोध रिएक्टरों के नाम हैं। ध्रुव रिएक्टर को औद्योगिक परमाणु संयंत्र भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, cobalt 60, chromium 51, iodine, iodine 131 आदि आइसोटोप्स का उत्पादन किया जाता है। मतलब ये जो रिएक्टर है इनमें जो है cobalt 60, chromium 51, iodo, iodine 131 जैसे आइसोटोप्स का प्रोडक्शन किया जाता है। इंदिरा गांधी आणविक अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कलपक्कम तमिलनाडु में, जिसकी स्थापना 1971 में हुई थी। फिर atomic mineral directorate for exploration and research कहाँ पर स्थित है? चेन्नई में स्थित है।
ये सब क्वेश्चन बहुत बार आए हैं, इसलिए इसको जरूर ध्यान से इसको देखते रहिए। हरिश्चंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है और उत्तर प्रदेश में पर्टिकुलर प्लेस इलाहाबाद जो ही आ चुका है। Saha institute of nuclear physics Kolkata में स्थापित है। ये सब जो है radioactivity से रिलेटेड जो है सेंटर्स हैं। भारी जल या डीटीओ जिसको कहते हैं, ड्यूटीरियम ऑक्साइड के उत्पादन हेतु ट्राम्बे में एक भारी जल बोर्ड का स्थापित किया गया है, हैवी वाटर बोर्ड, जहां से सात भारी जल संयंत्रों यानी जो कहाँ कहाँ पर स्थापित हैं, बड़ौदा में, हजीरा में, कोटा में, मनुगुरु में, ताल में, तालचेर और थाल एवं तूतीकोरिन। तो ये सात जो है भारत के जो है जल संयंत्र हैं, भारी जल संयंत्र के उत, भारी जल के उत्पादन का नियंत्रण किया जाता है। कैगा परमाणु ऊर्जा केंद्र कहाँ पर स्थापित है? कर्नाटक में है। और राजस्थान परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पे? रावत भाटा कोटा यानी राजस्थान में है। नरोरा जो यूपी का है, आप जानते हैं, परमाणु संयंत्र भूकंपीय पेटी चार में स्थित है, जबकि कलपक्कम जो है पेटी दो में स्थित है और तारापुर महाराष्ट्र पेटी जो है भूकंप की पेटी नंबर थर्ड यानी में स्थित है, अतः इस अतः इसे न्यूट्रॉन मंदक कहते हैं। कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर रिएक्टर को द्रवित सोडियम या लिक्विड सोडियम के रूप में प्रयोग किया जाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि कलपक्कम में जो इंदिरा गांधी परमाणु संयंत्र है उसमें जो है ब्रीड फास्ट ब्रीडर रिएक्टर जो लगा हुआ है उसमें किस मंदक का प्रयोग किया जाता है या किस शीतलक का प्रयोग किया जाता है, तो लिक्विड सोडियम का। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य क्या होता है? न्यूट्रॉन की गति को कम करना, जिससे जो जो अभिक्रिया हो रही है न्यूक्लियर फ्यूजन की या न्यूक्लियर मतलब नाभिकीय संलयन या जो है नाभिकीय विखंडन, तो उसको जो है उसमें जो है न्यूट्रॉन जो उसको मंद किया जा सके उसकी गति को, इसलिए इसको न्यूट्रॉन मंदक के नाम से भी जानते हैं। फास्ट ब्रीडर रिएक्टर जो होते हैं वो किस पे होते हैं? विगलन की प्रक्रिया पर आधारित होते हैं और उसी से ये बिजली का उत्पादन करते हैं। फिर भारतीय परमाणु आयोग ने पोखरण राजस्थान में अपना पहला परमाणु परीक्षण कब किया था? 18 मई 1974। क्वेश्चन आ चुका है पीसीएस प्री में, जिसका आधिकारिक गुप्त कोड क्या था? स्माइलिंग बुद्धा। ऐसे पदार्थ जिन पर उच्च आवृत्ति या कम तरंग दैर्ध्य का प्रकाश, जैसे पराबैंगनी प्रकाश डालने पर वो उसको अवशोषित करके अपेक्षाकृत निचली आवृत्ति या उच्चतर तरंग दैर्ध्य का प्रकाश उत्सर्जित करते हैं, क्या कहलाते हैं? प्रतिदीप्ति पदार्थ या फ्लोरोसेंस।
फ्लोरेसेंस पदार्थ कहते हैं और इस घटना को प्रतिदीप्ति कहते हैं। तो इसमें क्वेश्चन ये बनता है कि ये किस प्रकार के पद, जो फ्लोरेसेंट पदार्थ होते हैं वो किस तरह की तरंग दैर्ध्य या आवृत्ति का, तो उच्च आवृत्ति की तरंगों का अवशोषण करते हैं या कम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश का अवशोषण करते हैं, और उसके बाद वो जो है निचली आवृत्ति या उच्चतर तरंग दैर्ध्य यानी का जो है प्रकाश बाहर उत्सर्जित करते हैं। ऐसे पदार्थ जो है अंधेरे में भी चमकते रहते हैं, इसीलिए इनको प्रतिदीप्त या फ्लोरेसेंस कहते हैं। फिर प्रतिदीप्त पदार्थ के उदाहरण क्या-क्या हैं? फ्लोरस्पार, पेट्रोल भी है उसमें से, quinine sulphate, uranium oxide, barium platinocyanide, ये सब जो इसके उदाहरण हैं। अब जो प्रतिदीप्त पदार्थ हैं वो किस प्रकार का, किस रंग का प्रकाश उत्पन्न करते हैं, ये सुमेलन में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है और सिंगल क्वेश्चन इससे भी आ चुके हैं। तो जिंक बेरिलियम सिलिकेट ये कैसा है? पीले रंग का प्रकाश उत्पन्न करता है। जिंक सिलिकेट क्या है? हरे रंग का प्रकाश उत्सर्जित करता है। मैग्नीशियम टंगस्टेट और जिंक बेरिलियम सिलिकेट ये दोनों जो हैं सफ़ेद रंग का प्रकाश जो है अंधेरे में उत्सर्जित करते हैं। कैडमियम बोरेट जो है गुलाबी रंग का प्रकाश उत्सर्जित करता है। एक्स किरणों का पता लगाने के लिए, एक्सरेज का पता लगाने के लिए बेरिनम प्लेटिनोसाइनाइड का प्रयोग करते हैं। प्रकाश डालना बंद कर देने पर भी प्रतिदीप्ति रुक जाता है, लेकिन ऐसे पदार्थ जो प्रकाश डालना बंद करने के बाद भी कुछ समय तक प्रकाश का उत्सर्जन करते रहते हैं उन्हें स्फुरदीप्त कहते हैं, इसको फास्फोरेंस कहते हैं। तो ये जो फ्लोरेसेंस की क्रिया से थोड़ा सा अलग है, <clears throat> क्योंकि फ्लोरेसेंस में क्या है, आप प्रकाश डाल रहे हैं तो उसके वो अंध, वो जो है वो चमकता रहेगा पदार्थ, लेकिन जो स्फुरदीप्त या फास्फोरेसेंस पदार्थ हैं उनमें क्या होता है कि आपने प्रकाश डालना बंद कर दिया, लेकिन वो क्या करता है, प्रकाश को अवशोषित कर लेता है, तो उसके बाद भी काफ़ी समय तक उसमें चमक बनी रहती है, वो चमकता रहता है। तो इस घटना को फॉस्फोरिसेंस कहते हैं। स्फुरदीप्त पदार्थ दिन में सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करके रात में चमकते हैं, जिनका उदाहरण है जिंक सल्फाइड, कैल्शियम सल्फाइड और बेरियम सल्फाइड। अब हम आगे लेते हैं संक्षिप्त तथ्य, थोड़े से जो मतलब जो बिल्कुल डायरेक्ट एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हो, इनमें से क्वेश्चन आना बहुत संभावित रहता है। तो वर्तमान में कुल ज्ञात तत्वों की संख्या अगर पूछी जाए तो 118 है, और जो प्रकृति में प्राप्त है यानी प्राकृतिक तत्व कितने हैं, 98 हैं। और बाकी कैसे हैं जो संश्लेषित किए गए कृत्रिम रूप से, तो कृत्रिम रूप से निर्मित कितने हो गए, 20 हो गए। तो इस तरह से टोटल अट्ठानवे, अट्ठानवे और 20 118 हो गए। अब हम बात करते हैं धातु कितनी, इनमें से जो 118 तत्व हैं इनमें से धातु जो है कितने हैं, मेटल जो है वो 91 हैं, और नॉन मेटल की बात करें यहाँ पर तो 27 हैं।
फिर नवीनतम अभी चार तत्व खोजे गए हैं, तो इनके बारे में जान लीजिए। क्वेश्चन इनमें एक दो आ चुके हैं एग्जामों में। निहोनियम जो तत्व खोजा गया उसका परमाणु क्रमांक जो है 113 है और उसको एन एच से डिनोट करते हैं। मास्कोवियम 115 इसका परमाणु क्रमांक है, इसको एम और स्मॉल सी से डिनोट करते हैं। टेनेसाइन 117 इसका परमाणु क्रमांक है, टी एस से डिनोट करते हैं। ओगोनोसन 118 है और ओ और स्मॉल जी से इसको डिनोट करते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है, कभी आ सकता है कि इन में से चार जो है इन कौन से नवीन तत्वों में से नहीं है, या इसका परमाणु क्रमांकों का मिलान आ सकता है। तो इसको कोई भी आप अपनी ट्रिक बना लीजिए जिससे इसके परमाणु क्रमांक भी आपको याद हो जाएं और इनके नाम भी याद हो जाएं। तो द्रव धातु तत्व कौन सा होता है? पारा होता है, जो हम बता चुके हैं। मरकुरी जो है लिक्विड फॉर्म में रहता है। द्रव अधातु तत्व कौन सा? ऐसा अधातु मतलब नॉन मेटल जो द्रव के फॉर्म में रहता है, तो ब्रोमीन है। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक तत्व कौन सा है? चांदी है। विद्युत का सुचालक अधातु मतलब नॉन मेटल कौन सा है? ग्रेफाइट है। सबसे अधिक आघात वर्धनीय यानी जिसको पीटने पर जो है सबसे ज़्यादा उसकी जो है बढ़, बढ़ जाता है, वो कौन सा है? सोना। आप जानते हैं कि सोने को पीट पीट कर जो है काफ़ी लंबा तक फैलाया जा सकता है, उसकी चादर तक बनाई जा सकती है। सबसे अधिक क्रियाशील अधातु तत्व है। यहाँ पर जो है धातु अधातु जरूर ध्यान रखिएगा क्योंकि दोनों में डिफरेंस हो जाता है। तो नॉन मेटल जो सबसे अधिक क्रियाशील है वो है फ्लोरीन, और वहीं पर सबसे अधिक क्रियाशील मेटल की बात करें, धातु की बात करें तो सीजियम है। सबसे अधिक समस्थानिक किस तत्व के होते हैं? आइसोटोप्स पोलोनियम के होते हैं। सबसे हल्का तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन है। सबसे हल्का धातु तत्व, अब मेटेलिक की बात हो रही है तो लिथियम हो गया। सबसे भारी तत्व आस्मियम है। सर्वाधिक इलेक्ट्रॉन प्राप्ति वाला तत्व जो है क्लोरीन है, जिसको हम Cl से डिनोट करते हैं। फिर सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक यानी इलेक्ट्रिक निगेटिव जो है तत्व जो है, एवं सबसे प्रबल ऑक्सीकारक, क्योंकि जो सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होगा वही सबसे ज़्यादा जो है ऑक्सीकारक भी होगा, तो फ्लोरीन है ये। सामान्य मानव शरीर में प्रमुख तत्वों की औसत मात्राएं कितनी होती हैं? तो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन पाया जाता है पैंसठ परसेंट, उसके बाद कार्बन अट्ठारह परसेंट, हाइड्रोजन लगभग दस परसेंट, नाइट्रोजन तीन परसेंट, कैल्शियम दो परसेंट, फास्फोरस एक परसेंट और पोटेशियम दशमलव तीन पाँच परसेंट पाया जाता है। ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों गुण होते हैं उनको क्या कहते हैं? उपधातु कहते हैं, जो मैंने आपको पहले लेक्चर में बताया था, और इसको इंग्लिश में मेटलॉइड्स कहते हैं। उदाहरण क्या है? आर्सेनिक, एंटीमनी, बिस्मथ, बोरान और सिलिकॉन। ये उपधातु जो है या मेटलॉइड या सब मेटल कहलाते हैं।
लेड जो है अधातु यानी सीसा जो अधातु होते हुए भी विद्युत का कुचालक है। वैसे तो धातुओं का गुण होता है कि वो सुचालक होते हैं, लेकिन लेड क्या है, एक ऐसी धातु है जो मेटल होते हुए भी विद्युत का कुचालक है, यानी आप सीसे में जो है विद्युत प्रवाहित नहीं होती है। ग्रेफाइट और आयोडीन में अधातु होते हुए भी धातुई चमक पाई जाती है। तो धातुओं का एक प्रमुख गुण होता है कि उनमें चमक पाई जाती है धातुई, लेकिन ग्रेफाइट और आयोडीन ऐसे दो जो है अधातुएं हैं, नॉन मेटल्स हैं, जिनमें धातुओं के समान चमक पाई जाती है। अब क्वेश्चन आता है कि किसमें क्या-क्या पाया जाता है, तो हीरा जो है उसका मूल तत्व क्या है, कार्बन है, हीरे में कार्बन होता है। संगमरमर में कैल्शियम होता है। रेत जो होती है उसमें सिलिकॉन पाया जाता है या सिलिका कह सकते हैं आप। माणिक्य जो होता है उसमें एल्युमिनियम पाया जाता है। तो ये मिलान में भी क्वेश्चन आ चुका है। जल जो है प्रकृति की तीन अवस्थ-, तीनों अवस्थाओं ठोस, द्रव, गैस में पाया जाता है, पहले लेक्चर में मैंने बताया था। गैस क्या होती है, गैस एक मिश्रण होती है, और वायु ना तो तत्व है ना ही यौगिक है, क्योंकि ये एक मिश्रण है। प्लाज्मा को पदार्थ की चौथी अवस्था कहते हैं। तो पहली, दूसरी, तीसरी ठोस, द्रव, गैस होती है, चौथी अवस्था जो है प्लाज्मा होती है। विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। ये सर्वप्रथम किसने कहा था? कणाद ऋषि ने कहा था, जिनको आप कह सकते हैं कि जो है न्यूक्लियर या एटॉमिक थ्योरी के जो है जनक माना जा सकता, सबसे पुराना जो है इन्होंने बताया था। पाउली का जो नियम है उसके अनुसार एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्याएँ आपस में समान नहीं हो सकती हैं। क्वेश्चन आपको यह रखना है कि चारम, चारों को, दो इलेक्ट्रॉन की चारों क्वांटम संख्याएँ आपस में समान नहीं हो सकती हैं। ये पाउली का अपवर्जन नियम भी कहलाता है। परमाणु संरचना का मॉडल किसने किसने दिया था? बोर एवं रदरफोर्ड ने इसको विकसित किया था। दो आठ अट्ठारह दो इलेक्ट्रॉनिक संरूपण किसमें होता है? धातु तत्वों में होता है। अट्ठारह इलेक्ट्रॉन की वह अधिकतम है संख्या है जो एम सेल में रह सकती है, मतलब उससे पहले की किसी सेल में नहीं रह सकती है, केवल एम सेल में ये रह सकती है। किसी तत्व के रासायनिक गुण उसकी परमाणु संख्या पर निर्भर कहते हैं, जो आधुनिक आवर्त सारणी में भी इस जो है इसका जो है बेस लिया जाता है। तो जो तत्व का रासायनिक गुण होते हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज होती है, वो उसकी जो है परमाणु संख्या यानी एटॉमिक नंबर पर डिपेंड करता है। मेसान एक मूल कण है जो न्यूक्लियन को बांधे रखता है। हाइजेनबर्ग का एक अनिश्चितता का सिद्धांत है जिसके अनुसार इलेक्ट्रॉन जैसे छोटे कणों की स्थिति तथा वेग का युगपत निर्धारण नहीं किया जा सकता है।
यदि किसी कक्षा की संख्या, किसी कक्षा की संख्या एन हो तो उस कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं? एन स्क्वायर। तो आपको ये एन स्क्वायर याद रखना है, क्वेश्चन आएगा तो यही आएगा कि हाइजेनबर्ग के अनुसार किसी इलेक्ट्रॉन की कक्षा में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं? एन स्क्वायर, जहां पर एन क्या है? कक्षा की संख्या है या कक्ष की संख्या है। हुंड का नियम भी है। हुंड के अनुसार जो है इलेक्ट्रॉन तब तक युग्मित नहीं होते, युग्मित मतलब कपल्ड, यानी आप जो है कपलिंग नहीं करते हैं जब तक उनको प्राप्ति के लिए रिक्तक कक्षक समाप्त ना हो जाए। मतलब जो उनको जब तक वो तब तक इलेक्ट्रॉन प्राप्त करते रहेंगे जब तक उनका रिक्त कक्षक समाप्त ना हो जाए। तो ये हुंड का नियम है। फिर सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 तथा परमाणु भार 23 है, तो उसमें इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, लास्ट वीडियो में मैंने इसको बिल्कुल डिटेल में आपको बताया था। तो परमाणु क्रमांक 11 है तो इलेक्-, इसमें इलेक्ट्रॉन कितने होंगे? 11 होंगे, न्यूट्रॉन 12 हो जाएंगे, 23 में से 11 घटा देंगे, और प्रोटॉन उतने ही होते हैं जितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये जो है इसके बारे में हो गया। अब बात करते हैं अर्थ क्रस्ट या भूपर्पटी पर जो है प्रमुख तत्व कौन से पाए जाते हैं, उनका प्रतिशत कितना है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो ऑक्सीजन जो है उनचास दशमलव नौ प्रतिशत सर्वाधिक मात्रा में, दूसरे नंबर पर सिलिकॉन, तीसरे नंबर पर एल्युमिनियम, लौह तत्व जो है चार दशमलव एक, कैल्शियम तीन दशमलव दो, सोडियम टू पॉइंट थ्री और पोटेशियम टू पॉइंट थ्री परसेंट। <clears throat> तो मेन आपको <clears throat> शुरुआत के तीन याद रखने हैं क्रम, ऑक्सीजन, सिलिकॉन और एल्युमिनियम, यही तीनों जो है बार बार पूछे जाते हैं। फिर बात करते हैं सिलिकॉन की खोज 1824 में जे जे बर्जीलियस द्वारा की गई थी और सिलिकॉन से जो है कंप्यूटर और जो है बाकी माइक्रोचिप बनाए जाते हैं। तो कंप्यूटर में जो सेमीकंडक्टर होते हैं, जो चिप का पार्ट होते हैं, वो सिलिकॉन का पार्ट बनाए जाते हैं, क्योंकि सिलिकॉन क्या है, एक अर्धचालक है। विश्व में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व, अब पूरे ब्रह्मांड की बात हो रही है, यूनिवर्स की, तो ये हाइड्रोजन है। सभी प्राकृतिक वस्तुओं में सर्वाधिक कठोर एवं तत्व अधातु कौन सा? अधातु तत्व जो है सबसे कठोर जो है हीरा होता है। और अगर धातुओं की बात करें तो प्लेटिनम सबसे कठोर धातु तत्व है। सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है? यूरेनियम है, जिसका परमाणु भरवार जो है टू दो सौ अड़तीस दशमलव जीरो तीन तथा घनत्व उन्नीस दशमलव जीरो ग्राम जीरो पाँच ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर होता है। मोती में पचासी परसेंट कैल्शियम कार्बोनेट पाया जाता है, जिसको एरागोनाइट कहते हैं। याद रखिएगा, मिलान में आ चुका है क्वेश्चन ये। मोती में जो है कैल्शियम कार्बो, कार्बोनेट जो एरागोनाइट कहलाता है, दो से चार परसेंट जल और एक प्रोटीन होती है जिसको स्पेशली पूछा गया था, कांचियोलिन। ये एक प्रोटीन होती है जो मोती में पाई जाती है। क्वेश्चन आया था कि मोती में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो आपको बताना है कांचियोलिन।
माणिक और जो नीलम होते हैं ये रासायनिक रूप से क्या होते हैं? एल्युमिनियम ऑक्साइड होते हैं। सोडियम धातु जो होती है उसका संचयन या जो है उसका स्टोरेज कहाँ से किया जाता है? केरोसिन में किया जाता है, क्योंकि हवा में रखने पर ये तुरंत ऑक्सीजन से क्रिया कर लेती, बहुत बहुत अत्यधिक जो है क्रियाशील धातु होती है सोडियम, और जो है क्या बना देती है? सोडियम ऑक्साइड बना देती है, जिसके कारण ये जल जाता है। सोडियम जो है वाष्प लैंप जो है में प्रयोग किया जाता है, सड़क पर जो लगे होते हैं लाइट्स जो है, क्योंकि इनका प्रकाश क्या होता है? मोनोक्रोमैटिक या एक वर्णी होता है, मतलब प्रकाश जो है जो चलता है तो ज़्यादा उसमें जो है वो फैलता नहीं है और पानी की बूंदों से गुजरने पर विभक्त नहीं होता है, इसलिए जो है सो वाष्प लैंप में सोडियम का प्रयोग किया जाता है। प्रतिदीप्त नलिका या जिसको फ्लोरेसेंट ट्यूब कहते हैं, उसमें क्या भरी जाती है? पारा वाष्प या जो है <clears throat> पारा वाष्प और आर्गन, ये दोनों जो है भरी जाती हैं उसमें। गोल्ड को अमराज या एक्वारेजिया में घोलता है और जिसमें सोना घुलकर क्या बन जाता है? क्लोरोऑरिक अम्ल, जिसको इसका फार्मूला है H A U C L four. तो अम्लराज जो है होता है, इसका केमिकल कंपोजिशन मैं आगे बताता हूँ। तो अम्लराज में होता क्या है? तीन भाग कंसंट्रेटेड हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी एच सी एल, यानी तीन भाग एच सी एल होता है और एक भाग क्या होता है इसमें? कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड या जो है एच एन ओ थ्री। ये याद रखिएगा, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कितने भाग क्या होता है इसमें। अति मुलायम खनिज जो है टॉल्क, जिसको सोप स्टोन कहते हैं, मुख्यतः मैग्नीशियम सिलिकेट से बनता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है क्या होता है? C S O four into half H T O, इसका फार्मूला है, फार्मूला भी पूछा जा चुका है। और ये केमिकली क्या है? कैल्शियम सल्फेट है, या अगर इस फॉर्म में कहें तो हाइड्रेटेड कैल्शियम सल्फेट है, क्योंकि इसमें पानी जुड़ा हुआ है। मोनाजाइट किसका अयस्क है? थोरियम का अयस्क है। माइका क्या होता है? ऊष्मा का चालक तथा विद्युत का कुचालक होता है, इसीलिए माइका की जो है वो लगाई जाती हैं, जो उस ऊष्मा का चालक तो होता है लेकिन विद्युत का कुचालक होता है। पिंच ब्लैंड जो है एक अयस्क है, इससे क्या प्राप्त करते हैं? यूरेनियम, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। फिर बात करते हैं बाक्साइट। बाक्साइट का फार्मूला याद रखिएगा, पूछा जा चुका है, A L two O three into two H two O, ये एल्युमिनियम का अयस्क है। फिर हम लास्ट के दो तीन फैक्ट देखते हैं। घनत्व के अवरोही क्रम में जो है लगाना है इन सारे जो मेटल्स को, तो सोना पारा और इस्पात, ये इसका सही क्रम है। परमाणु की प्रभावी त्रिज्या कितनी होती है? दस की घात माइनस छः या ten to the power minus six metre होती है। आणविक कक्षा का अभिविन्यास जो है चुंबकीय क्वांटम संख्या द्वारा नियंत्रित होता है और चुंबकीय क्वांटम संख्या का संबंध क्या होता है? चक्रण से होता है। तो एस पी डी एस ये सब होता है, ये सब मैं आपको बताऊंगा जो है आगे, तो अभी आप इसमें टेंशन ना लीजिए कि ये चीज़ समझ में नहीं आई। किसी तत्व के रासायनिक गुण इलेक्ट्रॉनों की संख्या द्वारा तय किए जाते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, उसकी वैलेंसी निर्धारित करते हैं। तो कितनी उसमें क्रियाशीलता है, कितनी एफिनिटी है जो है बॉन्डिंग की, तो इसके कारण जो है किसी भी जो है तत्व की जो है जो केमिकल प्रॉपर्टीज होती है वो इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर निर्भर करती है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। अब हम आगे जो है chemistry को जारी रखेंगे इसी तरह से, और chemistry को आठ दस लेक्चर में ख़त्म करके फिर हम लोग जो फिजिक्स पे आ जाएंगे। उधर बायोलॉजी में धीरे धीरे अपलोड ही कर रहा हूँ बीच बीच में, तो आप लोग बिल्कुल परेशान हुए, जो भी एग्ज़ाम दे रहे हैं बस इन वीडियोस को कम से कम दो बार रिपीट किया करिए, जिससे चीज़ें आपके जो है दिमाग में बैठ जाएं आराम से और अच्छे से हमेशा जो है याद हो जाएं। तो नमस्कार, धन्यवाद।